नमस्तार मेरे नाम आलोक है आप लाइश्टीज देख रहे हैं इस वक्त की बरी खबर निकल क्या रही है पत्ना हाई कोड के नए चीफ जस्टिस कौन होंगे इस बात पर से अब परदा उठ गया है के विनोथ चंदरन उनकी तस्वीर हम आपको इस वक्त दिखा रहे होंगे क के विनोथ चंदरन जो की केरल हाई कोड के सीनियर जस्ट थे अब उन्हें पत्ना हाई कोड का नया चीफ जस्टिस बनना है शपत गरन समारों भी होगा आने वाले समय में हम उसकी भी तस्वीर हम दिखाएंगे लेकिन के विनोथ चंदरन ही पत्ना हाई कोड के चीफ उन्हें अब सुप्रीम कोर्ट भेजा गया था अब वो सुप्रीम कोर्ट में जज की भूमिका में होंगे लेकिन फिलहाल जो खबरे साम निकल के आई चकरधारी शरन सिंग ही फिलहाल मौजुदा समय में एक्टिंग चीफ जस्टिस थे पतना हाई कोर्ट के लेकिन अब साफ हो गया है कि के विनोच चंदरन जो की केरल हाई कोर्ट के सिनियर जज है उन्हें पतना हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाये गया है आने वाले समय में शपत गर्ण समारो भी होगा पतना हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस के रूप में चकधारी शरन सिंग फिलहा करेंगे इसकी सब्सक्राइब लेकिन फिल्हाल के विनोज चंदरन ये नाम आप समझ लेजिए पत्ना हाइप के चीफ जस्टिस होंगे लंबे समय से लोग की काफी कैसे के तो असमंझत स्विस्टी बनी हुई थी कि आखिर पत्ना हाइप के नए चीफ जस्टिस के रूप में कौन जज जो है वो यहां पर पद्भार ग्रहन करेंगे तो के विनोज चंदरन ही वो जज है जो कि केरल हाइप के जज रह चुके हैं वो पत्ना हाइप के चीफ जस्टिस होने जा रहे हैं फिलाल जो खबर निकल क्या रही है के विनोज चंदरन के नाम पर केंदर सरकार की म रूप में पत्भार को ग्रहन करेंगे और आप समझ सकते हैं इससे पहले कई सारे सीफ जस्स रहे हैं पत्ना वाऊट में तो कई सारे नामों की चर्चा भी रही है लेकिन फिलहाल पत्थनónALLY की चीफ जस्टिस की रूप में रहे हैं उन्हें निफ्ट किया गया तत्काल रूप से क्योंकि 13 दिसंबर 2022 को कॉलेजियम की बैठक में पटना हाई कोट के चीफ जस्टिस संजय करोल एव नयाधीश ए अमनुल्ला की अनुशंसा की गई थी जिस पर केंदर सरकार ने चार फरव से भी लोग उमीद रहती है नयाले से लोग उमीद रहती है और के विनोच चंदरन काफी अनुभवी हैं आप वो जब पटना आ रहे हैं लोग उनसे मिलेंगे और शपत गरन जब समारो होगा उन तमाम तस्मीरों से आपको अवबत कराएंगे कमारे चैनल को सब्सकाइब क